देखिए इस Question में दिया गया है कि एक त्रिभुज की भुजा है वो 25, उनतालीस और 34, 34 यूनिट है, ठीक है। यदि एक वर्ग का क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल से 21 यूनिट अधिक है तो वर्ग की भुजा ज्ञात करो। देखो ट्रिपलेट है नहीं तो सीधा हीरोन्स फॉर्मूला यूज़ करेंगे हम, ठीक है, और कोई चारा नहीं होता इनमें। तो आप देखो 25 एस निकाल लो पहले, 25 प्लस उनचालीस प्लस चौंतीस डिवाइड बाय टू, ठीक है। कैसे करना है कि 39 एक इधर दे दिया, 40 30 70 73 73 और 25 कितना हो गया, 73 और 25, 98 बाई टू, ये हो गया 49 एस। अब देखो हीरोन्स फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ से हम उसका एरिया निकाल लेंगे। रूट ऑफ एस कितना हो गया 49 मल्टीप्लाई बाय 49 में से 25 गया तो कितना बचा 24 मल्टीप्लाई बाय 39 गया तो कितना बचा 10 मल्टीप्लाई बाय 34 गया तो कितना बचा 15, और इसका रूट लेना है। अब देखो हमें परफेक्ट स्क्वायर खोजने हैं इसमें और उनमें से बाहर निकाल लेनी संख्या। देख यहाँ से 7 बाहर आ गया, ठीक है। अब इसको मैं क्या लिख लूँगा, इसको मैं लिख लूँगा कि, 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 कि आठ इंटू तीन, ठीक है। इसको मैं लिख दूंगा पाँच इंटू तीन, तो यहाँ से एक तीन बाहर आ गया, ठीक है। इसको मैं लिख लूँगा पाँच इंटू दो, तो यहाँ से एक पाँच बाहर आ गया, और आठ दूनी सोलह, सोलह का रूट कितना हो जाएगा चार, ये आ जाएगा मेरा इसका एरिया। कितना आया सात त्री इक्कीस, इक्कीस पंजे इक्कीस इंटू पाँच, दो सौ दस बाई टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच इंटू चार, एक सौ पाँच इंटू चार, ये हो जाएगा मेरा चार सौ बीस, ठीक है। तो triangle का एरिया आ गया 420। अब आप क्लियरली यहाँ पे देखो कि त्रिभुज का एरिया 21 यूनिट ज़्यादा है, तो 420 के अंदर में अगर 21, अ, वर्ग का जो क्षेत्रफल है वो 21 यूनिट ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर लिखते हैं हम, जो वर्ग का क्षेत्रफल है वो है 420 प्लस 21, कितना हुआ 441। 441 देखते ही आपके दिमाग में आना चाहिए 21 सेंटीमीटर क्या होगी, वर्ग की भुजा होगी, क्योंकि रूट ए के इक्वल होता है, पता है कि अगर साइड हमारी ए है तो वर्ग का क्षेत्रफल ए स्क्वायर होता है, अगर एरिया कुछ भी कैपिटल ए दे रखा है तो हम उसका रूट ए ले लेते हैं, ठीक है, साइड के लिए। तो हमारा 21 यूनिट आंसर होगा जो बी ऑप्शन में दे रखा है हमें।